एक तो पहले ही जार्खन के पूर्वराजिपाल रमेश बैस वह राज अपने साथ लेकर चले गए हैं कि आखिरकार उस बंद लिफाफे में क्या था? उपर से अब तो यह भी मालूम हो रहा है कि वह जार्खन राजभवन का एपल कमपनी का लाप टॉप और मैकबुक भी अपने साथ लेकर गए हैं जिसकी कीमत धाई लाक रुपए हैं ऐसा हम नहीं कह रहे हैं बलकि आज के दैनिक भास का रकबार में इस्तिजुड़ी एक चपी खबर के मुताबिक पुर्व राजपार रमेजबैस जार्खन राजभवन का एपल का लाप्टॉप और मैकबुक अपने साथ महराष्ट्र ले गया हैं दो माह से भी जादा वक्त गुजर गया हैं लेकिन उन्होंने अभी तक ये दोनों उपकरन वापस नहीं किया है ये दोनों electronic gadget सरकारी पैसे से 6 महीने पहले रमेजबैस के लिए खरी दे गये थे जार्खन राजभवन ने रमेजबैस को पत्र लिख कर लैकटॉप और मैकबुक लोटाने का आगरह किया है फिलाल उनकी तरब से कोई जवाब नहीं आया है दैनिक भासकर के रिपोर्टर्स ने इस संबंध में रमेजबैस से संपर्क करने की कई बार कोशिश की लेकिन उनका फोन कभी बंद मिला तो कभी रिसीव नहीं किया गया महराष्टर राजभवन से भी इस बारे में संपर्क किया गया तो बार बार उनकी तरब से कहा गया कि ADC आपकी राजबैस से बात करा देंगे लेकिन संपर्क नहीं हुआ उन्हें SMS भी भेजा गया पर इसका भी अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया है इधर जब से नई राजपाल CP राधा कृष्णा नाय हैं उन्होंने राजपाल की फिजूल खर्चों पर रोक लगा दी है तक से सरकारी खर्च करीब 75% तक घट गया है उनकी पतनी चेननाई में रहते हैं उनके परिवार वाले जब भी जहारखंड आते हैं तो फ्राइट की टिकट के पैसे वह खुद देते हैं यहां तक की एरपोर्ट से उन्हें लाने के लिए भी सिर्फ एक गाड़ी भेजी जात अपने मोबाइल का खर्च भी खुद उठाते हैं हाली में उन्होंने राजभवन में एक पूजा किया था इसके लिए भी उन्होंने खुद के 10,000 रुपे से समान मंगवाया था पूर्व राजपाल रमेस बैस अलग-अलग कामों के लिए 18 निजी कर्मचारी रखते थे जूता भी उनका कोई खास नौकर पहनाता है लेकिन सिपी राधर किष्णर ने सक्त आदेश जारी कर दिया है कि अगर किसी ने उनको जूता पहनाया तो वह सस्पेंड कर दिये जाएंगे शक्रमाश में उनको जाएंगे